महानाधर तुम लीद उगू महानाध दुनिया के लोग नहीं समझते कि शंकर पर जलचळाने का क्या लाव है शिव महापुरान कथी है अगर एक दिन शिव महापुरान की कहता कह थी ए & सोम्वार के दिन भगवान शंकर को अगर जलचळाया जाता है अपोरी दुनिया में पेवल एक बेलपत्र का रख्षि का समय पर गुआरी लगने पेड़े एक पेड़े चुन जिसके आँ लच्मी नहीं किती हो, पैसा घर में नहीं आता हो, बहुत चिंता लगी लिती हो लच्मी से जोड़ी भी बैपार से जोड़ी हो, पैसा हाई ही में लिया, बहुत मिनद कर थे, शौंबार की सौंबार पाँच सौंबार बेल पत्री पेड़ के नीचे एक घीका दिया लगाना चलू कर दीजिए शाम शूंबार करके देखो चठे सौंबार करने की जरूरत नीपड़ेगी वैपार अपने बढ़ना चलू हो या लच्छमी शाम के समय पर प्रती दिल प्रती दिल बेलपत्र के पेड़ के नीचे खुआरी लगवादा शंकर भगवान की प्रियता बेलपत्र पहले भी कथा में कहाच फिर करते हैं जिस व्यक्ति के जीवन में धन, संपदा, बेभव, सक्ता, लच्छमी की थोड़ी भी कमी दिखती हो उसको बेलपत्री के व्रक्ष का पूजन चालू कर देना चाहिए जाओ सुम्बार की दिन बेलपत्र ब्रक्ष के नीचे जल चड़ा कर जल का सीचन करकर उसी बेलपत्र के नीचे शाम के समय पर संध्याकाल में प्रदोश काल में भगवान देवधिद्यों महाद्यों गोरी शंकर का इस्तमरण करो बेलपत्र की जड़की और बेलपत्र की तनाकी और बेलपत्र के व्रक्ष की और तुमारा मुखो कोई आसन नहीं कोई आसन नहीं केवल बेलपत्र के व्रक्ष की और तुमारा मुखो जहां बेलपत्री का व्रक्ष है उसके नीचे बेट कर उसकी च्छाया में उसकी ओट मे पंचाप्छर मंत्र नमस्षिवाय या फिर शड़ाप्छर मंत्र ओम नमस्षिवाय या फिर श्री शिवाय नमस्थ उभ्यम का इस्मर्ण करकर अपने हिर्दय की बात गवरी शंकर से महादेव से कहे शुमहापुराण की खता करती है साथ दिनों में एक दिन सोंबार का इसा होता है जिस दिन 33 कोटी देवी देवता बेलपत्री के ब्रच के नीचे बेट कर भगवान शंकर और पारवती का इस्मर्ण करते हैं और शुपारवती उनकी जोलियां खुशियों से बरते हैं देवता और आप लोगों से एक निवेदनोर करना चाहेंगे ये मनुष्य का शरीर जब तक रहे इमानों की देह जब तक रहे जिंदगी में एक बेलपत्री का ब्रच अपने रहते रहते कहीं पर भी लगाना उसको बढ़ा करना उसको बढ़ा करकर जैसे अपने बच्चे को बढ़ करते हो ऐसे लगा कर बढ़ा करकर महादयों से कहना कि मेंने अपनी जिंदगी में मर भी जाओं मेरे प्रांचूट भी जाएं मेरे जाने के बाद मेरे घर के लोग एक लोटा जल चड़ाएं ना चड़ाएं बेलपत्री चड़ाएं ना चड़ाएं और ये ब्रक्ष मेने ब बिल्पत्र महादेव को चरती रहेगी महादेव को प्राप्त होती रहेगी लगाओ एक बिल्पत्री के पोधे को छोटे से बड़ा करो बड़े से बड़ा करो और बड़ा करने के बाद उसको कहीं तुम्हारी मर्जी पड़े जहां उस बेल्पत्री के ब्रफ्षिक को प्रिया खकलीक में आगए में लगदा आए कि मुझसे बहुत करतिया हुई है बाबा ने दी नहीं सुदा ये बिलपत्त ने तम भाग की पीछे की और पर जहां बिलपत्त चाह रहा है पत्ती का अपनी है और ने अपनी है अमसान में शिब्षी को कुछ आरा ना है मेरे भूल बाबा की कुछ सहत ना है खाली ना जाता कोई खाली ना जाता कोई दर से तुम्हारे में भी खड़ी हूं नंदी बाहे पसाँ मैं भी खड़ा हूं नंदी बाहे पसाँ अपने रहे हैं के ने घर जोती कमजोर पढ रही है जाले पढ़ने लगे चसमा बढ़ने लगारात को आतों हो मरी बिलते तो बेक्ता के महिने में जो दुर्वा होती है तो दुर्वान को तोड़ला हूं जहां पर पशुष अचुक सुन्द्री की अस्थान होता है जह बोड़ और कुंद कैशवर महादेव नामा रहा है कुंद कैशवर वेशाक के महंने में कोई बी कि जिर tão कोई भी भी कोई वागा आ अप वेशाक के महईने में डर्वा कर सकते हैं में वब जो दूर्बा को लेके हां लगवा 20-20 गर्वा लेकी इस सुभा सुभा रुन कैश्वर महादेव का नाम लेकर उसको खाना प्राधार्व मढदेशा या नेत्रों में तकलीफ है या कोई-न ना कोई टात्री कोई निदनी आना बेचे नी हो जाना घबराद दाना धीरे-धीरे-धीरे-धीरे 20 दिन की वो दुर्वाँ है 20 दुर्वाँ एक एक खाना चलूँ करो चार या पाश दिन लगेंगे आपको कोई गोई खाने की जुरूत ने पड़ेगे नीद अपने आपना प्रावर हो जाएगे अशोक्सुंद्री वाली जगा पर दुर्बा समर्पित करकर पुंद्र गई श्रमाहरेओं कोन से महरेओं को पुंद्र गई जिस नारी का रजो धर्म से जुड़ा हुआ जो भी तकलिफ होती है केवल हात में जल लेकर आसकनी का नाम लेकर भी वह पान कर लेती है तो रजो ध आशाय में अगर गाठ भी पड़ गई है और डाक्टर कह रहा है कि बच्चा दानी में गाठ है गरबाशाय में गाठ है और इसका आप्रिशन होना जरूरी है आसकनी दक्ष्य प्रजापती की पहली पतनी का मात्रिस्मर्ण तरतर अगर आचमन पानी का कर लिया जाए तो इसकी नाम की अशली है और हर हम आसकनी का नाम भी नहीं बोल सकते तो इसी आसकनी का एक नाम है विरनी जोपानी का इससमरण कि इनके अगर कांट भी दर्वाश्य में ले और डाक्टर बोल रहा है कि आप्रिशन है कराना है पंदरा दिन का समय को मिल सकता है कि अप्रिशु करने के अपकी बार आसकनी का नाम लेकर जो हम शंकर भगवान को बेलपत्र समर्पित करेंगे तो ये डंडी का मुख शिवलिंग पर अपनी हो रखेंगे और उसी बेलपत्र को चढ़ा कर जल समर्पित करकर आचमन करकर उसी बेलपत्र को लाकर घर के द्वार को पूरा खोल कर घर के में अंदर प्रवीश करकर घर के बाहर इस समर्ण को शिव को याद करते हुए उस बेल पत्र को चबा-चबा कर खाना प्रारम करें दस दिन मांगिए आप दस दिन के बाद मैं आप्रिशन कराऊंगे। मना नहीं पर एक बार मेरे महादेव का नाम का इस्समर्ण करना चाहती हूं। एक बार शिवतत्त्रु को जाने। क्या नाम है? जम के बोला नाम भूला फिर से? आसक में। इस नाम की हुलता का इस्समर्ण करें। वीर नीम आजहू नयीकि दो सून्ड़ी एक eight-รंज ऑ फंग रहा है और सवड़िया कोनल सिनकर राइट लेपर नीजिंसु कर रहा है या आपकोे रहा है लिखता इख सनोंग समय को थे आप तो आपकी तरक्शी पो कि लिए फ़िए लोक से अगा और गर जिस्थान पर वेंट नहों जोरा तो आपके तरक्शी मार में लेप्ड सुंत लूद दूर धर में जमकर भ़ो राइंगे